नमस्कार आपका स्वागत है और यानियोस के डिजिटल लेटफॉर्म है और मैं आपके साथ इक्षा शरूँ हूँ मेरे वतन के लोगों जरा आख में भरलो पानी जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो को पानी यह गाना हर साथ सौतंतृता दिवस और गणतंतर दिवस पर खूब सुना जाता है और खूब ही पसंद किया जाता है इस गाने के बोल और इस गाने को जिसने गाया लता मंगेशकर जी जो हमारे बीच में नहीं है जिहां लता मंगेशकर जी का आज देहान थुआ रविवार सुबह करीबन आठ बजें का देहान थुआ 92 साल की उम्ड में उनका देहान थुआ लेकिन उनके गीत और उनकी बोली हमेशा हमेशा हमारी यादों में रहेंगी और हमारे बीच रहेंगी उसी गाने से जुड़े एक किसे को आपके सामने पेश करते हैं आपको बतते हैं कि इस किसे से जुड़े आखिर लता मंगेशकर की पीछे की क्या कहानी थी जो पंडित जवाहर Lawrence महरू भी सुन कर उनकी आंखों में फानी आ गया था आपको बता दें कि मेरे वतन के लोगो कवी प्रदीप ने लिखा है जिसे पहले तक लता मंगेशकर गाने से इंकार करती रही लता मंगेशकर ने पहले तक इस गाने को गाने से इंकार कर दिया था और कहा था कि मैं ये गाना नहीं गापाऊंगी क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं है आप मेरी छोटी बहन आशा भोसले से इसे गवा सकते हैं लेकिन कवी प्रदीब के कहने पर लता मंगेशकर मानी और उन्होंने ये गाना गाया आपको बता दें कि लता मंगेशकर नहीं चाहती थी कि वह ये गाना अकेले गाये वह चाहती थी कि वह अपनी भेहन के साथ मिलकर इस गाने को गाये और तकरीबन उनका खयाल भी विल्कुल ठीक था लेकिन अंतिम समय पर आशा भोसले ने जाने से इंकार कर दिया और इसकी प्रस्तुती दिल्ली में 1963 में होनी थी जिसके लिए लता मंगेशकर जी घर से अकेली निकली और गरतात्र दिवस के समहारों पर उन्होंने ये गाना गाया तो उस समय पंडित जवाहरलाल नहरु की आँखों में ये गाना सुनते ही आसु आप गया और अब ही भी कई लोग ऐसे हैं जिने इह गाना सुनकर जो आत्म विश्वास से भड़ जाते हैं क्योंकि ये गाने के बोल ही ऐसा है गाने को इस लहाय में गाया गया है इस गाने की यो आवाज है वो लता मंगेशकर की है तो बेहद ही गाना अच्छा है और इसकी ज़ेक वो भी कात्वी अच्छी है तो ये था लता मंगेशकर से जुड़ा एक किस्सा है मेरे वतन के लोगों को लेकर अब आप लोगों को पता होगा मतलब जब तक लता मंगेशकर ये गाना गाना भी नहीं चाहती थी और कहां ये गाना उनकी आवास से ही अब अमर हो गया है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल इन न भूलिए और ऐसी ही ताज़ा तमाम अब्रेट्स को जानने के लिए देखते रहिए इंडिया निउसका डिजिटल प्लैट्पर्पर्पर्प्र अगर आपको हमारा ये वीडियो प खबरों के लिए देखते रहिए इंडिया निउसनेशनल